दोस्तो स्वागत है आपका इंगिने टेक्नलोजी में तो आज हम फोर इच लूप का इस्तेमाल देखेंगे कैसे करते हैं कहां कहां कर सकते हैं प्रिष्टेक्ट्र ने फोर लूप के बारे में जाना था और आज हम फोर इच लूप का इस्तेमाल देखेंगे तो विच्छी फोर इच लूप कहां और कप करते हैं कैसे कर सकते हैं इसको इतो फोर इच जो है कि उन्हीं कलेक्शन के लगते हैं सेट नंबर ओफ डेटा हो जिसे एरे लिस्ट और एरे लिस्ट कुछ भी हो मतलब कलेक्शन होना थी है डेटा का इसमें फोर इच और फोर लूप में क्या डिफ्रेंस होता है फोर लूप में हम क्या करते हैं पहले बरियेबल इनिशलाइज करते हैं उसकी वेली इनिशलाइज कर सकते हैं हम लूप जो है किछी भी किसी इंडियस से स्टार चाहिए सब्सक्रों मैं एक एक्जाम्पी दिखा देता हूं हमने आई इनिसलाइज करा जिसकी वैल्यू फोर्स रखी और यह की जिकल टू टैन तक कंडिशन लगाई आई प्लेस फ्लेस प्लेस यह हो गया अब इसमें इनिसलाइज फोर्स रखर तो यह कंडिशन लो आई की वैल्यू सब्सक्रों एक आपके पास स्ट्रिंग टाइप के एरे हैं जिसमें है हमारा हुआ है हम वैल्यू पास कर देते हैं इस तरह से तो इसकी वैल्यू हम देते हैं कितने हैं यह तीन और तीन च्छाड़ दूआठ अब यह इस तरह से हो गया है फोरीच लूप में एक फ्यादा और होता है कि हमें उसकी कंडिशन चेक कराने की कोई जटनी पढ़ती फोरीच सब्सक्रों यह फोरीच की वर्ड से सूरू होता है इस तरह से अब हमें फोरीच का एक बात ओर ध्यादर देखनें यह फोरीच हमें साथ जीरो इंडेक्स से चलता है उसे कभी नहीं कर सकते हैं उसकी इंडेक्स की वही बन से चले चले हैं तो यह द्यान रखने वाली बात है अब हमें आप किसी चीज में किसी चीज से डेटा निकाले हैं वन वाई बन किलो के 10 वंडल हैं और वह二 के कटोरे में आथें किक कğटोरे में रखे जो वही आ सकता है इसी कटोरे में आ सकता है अब उनमें से एकए करके निकालेगे तो आपको उसी तैप का कटोर रच bash created तो यह जैसे टाइब का हमारा इंटीजर टाइब का एरे है तो हमें इंटीजर टाइब का ही वैरियवल चाहिए हाँ इंट आई अब मतलब एक कटोरे निकालने हम किसमें से इन एरे यह इस तरह से हमारा लूका सिंटेक्स होग है मतलब एक इंटीजर टाइब का वैरियवल निकाला हमने जो इंटीजर टाइब का एरे है तो उसमें कई सारे मतलब कई सारे डिसर टाइब के वैरियवल पर अ वादा अ हम यह से प्रिंट करागे देखते हैं कंसूड यह भी आये है आए है हम इसों कंपाइल भी कर सकते हैं यहां से स्टेब बाइ स्टेब यह नहीं चल जाते हैं कि उसका प्रूज नहीं चलेगा प्रेंट में जब हो यह हमारा एरे हो गया इसे वेल्व पड़िया हमारे जीरो से नाइन ते जो गया अब यह प्रेंट होगा इसलिए हमारे यह लूप चलता रहा है तो दोस्तों यह आपको समझ में और में दुबारा समझा देता हूं पिर कंडिसर चेउक कर आने करते हो पर इंक्रिमेंट कर न tut नत और इस थर्ड यह होता है कि इसमें कंडिसन चेक कराने की जोग पड़ती है अब फोरीज में देखते हैं, फोरीज में हमें नहीं इनिसलाइच कराने की जोग पड़ती बैरियेवल्स, यह हमेशा जीरो इंडेक्स से चलता है जहां तक उसकी लेंट होगी, ना ही कोई कंडिसन चेक करने की जोग पड़ती है जैसे ही इसमें बैल्य निकालता रहाएगा प्रिंट करता रहाएगा और जैसे वैल्य खतम होगी यह बहर आ जाए तो दोस्तों फोरीज में इस्तमाल होता है आपको वीडियो कैसा लगा इसके बार में बताना, कमेंड से लिखना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं वीडियो देखने के लिए सी साफ सरे लेटर थेंक्यू